ड्रामा सीरियल dil awaiz के नेक्स्ट एपिसोड में आप लोग देखेंगे सिकंदर Dil Awaiz से मोहब्बत करने लगा है, Dil Awaiz का बहुत ज़्यादा ख्याल भी रखता है, लेकिन फारिया ये सब बर्दाश्त नहीं कर पाती। फारिया Dil Awaiz को अपने रास्ते से हटाने के लिए तमन्ना बेगम से मिलना शुरू कर देती है और तमन्ना बेगम से कहती है, Dil Awaiz को आपकी कोठे की रौनक बनाने के लिए आपका साथ दे सकती हूँ।
मैं
इस पर तमन्ना बेगम कहती है, इसमें तुम्हारा क्या फ़ायदा है, तुम Dil Awaiz का घर क्यों ख़राब करना चाहती हो? इस पर फारिया कहती है, Dil Awaiz मेरे और सिकंदर के दरमियान आई है, मैं सिकंदर से मोहब्बत करती हूँ, मैं उसे हासिल करना चाहती हूँ।
इधर
Dil Awaiz जब अपनी खाला की मोहब्बत में एक बार फिर उनके कोठे पर उनसे मिलने आती है तो फारिया चुपके से Dil Awaiz की वीडियोस बना लेती है और ये सब सिकंदर को बताती है, लेकिन सिकंदर फारिया की किसी भी बात का यकीन नहीं करता।
तो जब
फारिया सिकंदर को वीडियोस दिखाती है तो सिकंदर भी Dil Awaiz पर शक करने लगता है। इधर सिकंदर जब Dil Awaiz से हकीकत जानने की कोशिश करता है तो Dil Awaiz के पास कोई भी जवाब नहीं होता और वह चुप रहती है। इस पर सिकंदर का शक यकीन में बदल जाता है और सिकंदर गुस्से में वहीं पर खड़ा खड़ा फारिया के सामने Dil Awaiz को तलाक दे देता है, जिस पर फारिया बहुत ज़्यादा खुश होती है और Dil Awaiz कुछ भी नहीं बोल पाती। Dil Awaiz का साथ देने वाला अब कोई भी बाकी नहीं रहा। आखिरकार Dil Awaiz को वापस अपनी खाला के पास कोठे पर जाना पड़ता है, जिस पर तमन्ना बेगम बहुत ज़्यादा खुश होती है।
जिस
Dil Awaiz इस कोठे के माहौल को अपना नहीं पाती और ख़ुदकुशी कर लेती है और अपनी जान गंवा बैठती है कि वो इन सब कामों से बच सके।
ताकि